नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Bhat English classes पर। A warm welcome to all of you on my YouTube channel Bhat English classes. मैं आपका दोस्त सुबोध भाटी हाजिर हूँ पुनः आपकी सेवा में एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर। जैसे कि आप जानते हैं ssc mts के 2020 के जो एग्ज़ाम हैं 2021 में चल रहे हैं और बहुत सारे बच्चों की कन्फ्यूज़न है कि बच्चे के कैसे हम अटैम्प्ट करें पेपर को, कौन सा सेक्शन पहले ले, कौन सा सेक्शन बाद में करें, तो ताकि हम अच्छे मार्क्स ले सकें। तो देखिए, मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है एसएससी के साथ, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि आप कैसे अपना टाइम वहाँ पे सेव कर सकते हैं। बहुत सारे कारण उसके हैं, तो उसी पर मैं बात करूँगा। और डेफिनेटली अगर आप इस फॉलो करते हो चीज़ों को तो guarantee you will get good marks and you will easily solve the questions, all questions. Okay, सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात आपके लिए है तो आपको पैटर्न समझना कि आपके एग्जाम में कौन-कौन सी चीज़ें आ, आ रही हैं। सबसे पहली बात तो देखिए, इसके बा-, इन चीज़ों के बारे में मैं उम्मीद करता हूँ आपको ऑलरेडी पता होगा, बट फिर भी मैं आपके बा-, सामने एक बार बता रहा हूँ। आपके एग्जामिनेशन में दो पेपर होते हैं, tier first, tier two. Tier first में जो होता है, टायर फर्स्ट की अगर मैं बात करता हूँ, उसमें चार चीज़ें आपकी होती हैं। सबसे पहले आपकी रीजनिंग होती है, ठीक है। दूसरे नंबर आपकी जीएस होती है, जनरल स्टडीज़। तीसरे नंबर आपका मैथ्स होता है और फोर्थ वन इज़ इंग्लिश. ये चार सेक्शन आपके पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। अगर बात करता हूँ एसएससी के सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं ये चारों चीज़ें, बट यहाँ पर टाइम के ड्यूरेशन अलग-अलग है सभी के लिए। आज जो देखते हैं, अगर mts की बात करते हैं, रीजनिंग के 25 क्वेश्चंस आपको यहाँ से मिलते हैं, जीएस के भी आपको 25 क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, मैथ्स के भी आपको 25 क्वेश्चंस मिलते हैं और इंग्लिश के भी 25 क्वेश्चंस मिलते हैं। और पर क्वेश्चन जो होता है वो एक मार्क्स का होता है। तो 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के यहाँ से हो गए, 25 मार्क्स आपके यहाँ से हो गए, 25 मार्क्स आपके यहाँ से हो गए और 25 ही मार्क्स आपके यहाँ से हो गए। तो कुल मिलाकर आपके जो होते हैं 100 क्वेश्चंस होते हैं और 100 ही मार्क्स के यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चंस होते हैं। अगर मैं mts की बात करता हूँ, chsl में कहानी कुछ और है, ठीक है। तो अभी mts हमारा एग्जाम है तो यही हमारा टारगेट है, 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स आपके लिए यहाँ पर होते हैं। और अगर टाइम ड्यूरेशन की मैं बात करता हूँ तो जो टाइम ड्यूरेशन आपको दिया जाता है एसएससी की तरफ से, वो टाइम ड्यूरेशन कितना है आपको, यहाँ पर टाइम ड्यूरेशन काफ़ी है आपके पास, 90 मिनट का समय है। देखिए, दो ही एग्जाम एसएससी के ऐसे हैं, एक तो एसएससी जीडी और एक ssc mts, जिनमें 90 मिनट का टाइम आपको दिया जाता है। और 90 मिनट में 100 क्वेश्चन लगाने कोई बड़ी बात आपके लिए नहीं है, ठीक है। पर आप कब लगा सकते हैं, देखिए पहली बात, अगर आपकी मैथ्स पे कमांड अच्छी है, अगर मैथ्स पे इतनी अच्छी कमांड नहीं है, अगर आपकी रीजनिंग पे कमांड अच्छी है, इंग्लिश आपकी ठीक अच्छी है और जीएस आप ठीक ठाक हो, तो आप यहाँ से बहुत सारा टाइम मैथ्स के लिए बचा सकते हो। तो अब मैं रणनीति बताऊंगा आपको कैसे आपको अटैम्प्ट करना है, how to attempt the questions in the examination, I will tell you now. ठीक है, मैं बहुत सारे एग्जाम्स मैंने निकाले हैं, तो मुझे मैं कैसे सोल्व करता हूँ वहाँ पर पेपर, उसी तरह से अगर आप सोल्व, सोल्व करेंगे तो definitely you will qualify the exam, definitely. ठीक है, चलिए तो समझते हैं। देखिए, सबसे पहले जो मैं सेक्शन पेपर में करता हूँ कि हम कैसे करते हैं, how to solve, सबसे पहले जो सेक्शन मैं सोल्व करता हूँ एग्जामिनेशन में, वो मैं देखिए आप अपनी चॉइस से ले सकते हैं कोई भी, अदरवाइज मैं करता हूँ रीजनिंग को। रीजनिंग को मैं सबसे पहले सोल्व करता हूँ एग्जामिनेशन में। और देखिए अगर आप S S C, C H S L और सी जी एल के स्टूडेंट हैं तो आपको साठ मिनट में क्वेश्चन करने की आदत बन रही होगी कि आप साठ मिनट में क्वेश्चन सोल्व करते होंगे, ये आदत आपकी होगी गारंटी। और अगर आपकी ये आदत डेवलप आपके अंदर है तो यहाँ आप टाइम बचा सकते हो। कैसे? देखिए मैं साठ मिनट का पेपर लेकर, चाहे mts के भी मैं जब पेपर लगाता था, जब मेरा एग्जाम क्वालिफाई हुआ था mts का, तो मैं साठ मिनट ही ड्यूरेशन लेके चलता था अपनी, ठीक है, कि साठ मिनट का एग्जाम है मेरे सामने। और पेपर का लेवल भी हल्का होता है, अगर, अगर हम कंपेयर करें किससे, सी एच एस एल से, mts, सी पी ओ से और सी जी एल से, उसके मुकाबले जो हमारा mts होता है वो हल्का होता है पेपर। तो साठ मिनट का तो मैं क्या काम करता था, मैं दस से ग्यारह मिनट में, दस से सिर्फ ग्यारह मिनट इतनी टाइम देता था सिर्फ रीजनिंग को। अगर आप इससे ज़्यादा टाइम दे रहे हो तो आप गलती कर रहे हो। दस से ग्यारह मिनट एक बार में अगर क्वेश्चन आपके सामने लॉजिक समझ में आ रहा है तो आ जाएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तुरंत छोड़ के क्विट कर दो क्वेश्चन को, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप चले जा सकते हैं। स्किप करना है नेक्स्ट क्वेश्चन पर। स्किप वाली कला आपके अंदर होनी, डेवलप होनी बहुत ज़रूरी है। समझ नहीं आ रहा तुरंत स्किप करना है, अगले क्वेश्चन पर जाना है। जब दोबारा आप आओगे ना घूम फिर के तो वो क्वेश्चन दोबारा हो जाएगा आपका डेफिनेटली। तो स्टार्टिंग में आपको टाइम नहीं लेना है, स्किप करना है जो क्वेश्चन आपको नहीं आता। जो क्वेश्चन आता है सिर्फ वो आपको करने हैं। तो दस से ग्यारह मिनट में आपकी रीजनिंग खत्म हो जानी चाहिए। उसके बाद सेकंड सेक्शन जो मैं लेता हूँ पेपर में, वो लेता हूँ मैं फिर कोई इंटरेस्टिंग सा सेक्शन जिसमें मुझे दिमाग कम लगाना पड़े। फिर मैं उठाता हूँ जीएस को। और जीएस में देखिए जीएस का एक काम है, जीएस की खूबसूरती एक होती है कि अगर आपकी जीएस अच्छी है ना तो आप टाइम बहुत बचा सकते हैं, क्योंकि जीएस में जो क्वेश्चन आपको आता होगा तुरंत उसे दस सेकंड में बना लोगे। तो यहाँ से मैं पाँच मिनट लेता हूँ, सिर्फ पाँच मिनट में जीएस को देता हूँ और पाँच मिनट मैक्सिमम क्वेश्चन जितने मैं कर सकता हूँ वो मैं कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो मेरा सेक्शन होता है मैं जाता हूँ मैथ्स पर। मैं मैथ्स पे क्यों जाता हूँ देखिए उसका कारण बताऊँगा। मैं मैथ्स पे जाता हूँ और मैथ्स में मेरे पर जितने क्वेश्चन पहली बार में होते हैं, मान लिया मैंने पंद्रह से सोलह क्वेश्चन पहली बार में निपटाए, फिफ्टीन टू सिक्सटीन क्वेश्चन मैं पहली बार में निपटाता हूँ, और वे वाले क्वेश्चन जो एकदम मुझ पे हो रहे हैं तो यहाँ से मैं देता हूँ मैथ्स को कम से कम दस से बारह मिनट, दस से बारह मिनट में मैथ को देता हूँ, इतने में ये क्वेश्चन निपटा लेता हूँ। तो कितना हो गया, ग्यारह और पाँच सोलह और दस छब्बीस। ये छब्बीस मिनट में मैं छब्बीस से सत्ताईस मिनट में इन दो चीज़ों को मैं निपटा लेता हूँ। उसके बाद क्या होता है, छब्बीस सत्ताईस मिनट के बाद मैं फिर जाता हूँ इंग्लिश पे। और इंग्लिश हमारा एक ऐसा सेक्शन है, अगर आप इंग्लिश पढ़ रखी होगी तो आप डेफिनेटली यहाँ से भी आप जीएस के जैसे ही यहाँ पर सिस्टम है, आप टाइम बचा सकते हो। तो यहाँ से क्या कर सकता हूँ मैं, मैं सिर्फ आठ से दस मिनट में इंग्लिश को ख़त्म करता हूँ। आपको भी ऐसे ही करना है, आठ से दस मिनट में आप इंग्लिश को देनी है। तो आप देखो अगर आप आठ से दस मिनट दोगे, ज़्यादा भी लग सकते हैं आपको, बारह मिनट भी लग सकते हैं। देखिए इंग्लिश में बारह मिनट भी आपको ले सकते हो आप। अगर बारह मिनट भी आप मैक्सिमम ले रहे हो इंग्लिश में तो आपका टाइम कितना हो गया भैया, सत्ताईस और बारह तुम्हारा thirty nine. Thirty nine minute में आप ऑलमोस्ट सारे पेपर पर घूम जाओगे।
ठीक है। उसके बाद वो क्या करना है, उसके बाद फिर आपको लौट के आना है जीएस पर। जो क्वेश्चन आपके पहली बार में नहीं होते डेफिनेटली दूसरी बार में होंगे, लॉजिक आपके पकड़ में जरूर आ जाएगा, क्योंकि आपका माइंड स्टार्ट बहुत जब शुरू करते हैं आप तो इतनी अच्छी तरह स्टार्ट नहीं हो पाता, पर जब कर लेते हो बहुत सारे क्वेश्चन तो फिर लय पे आ जाता है माइंड। तो यहाँ से फिर आप ये क्वेश्चन को निपटा लोगे आराम से, ठीक है। उसके बाद अब क्या करना है, रीजनिंग करने के बाद आपको सीधा आना है मैथ्स पर दोबारा। मैथ्स में जो क्वेश्चन आपके रह रहे हैं उन्हें निपटाओ, क्योंकि टाइम आपके पास बहुत बच जाता है। तो वो जो आपके अंदर फियर होता है ना, डर होता है कि टाइम ना खत्म हो जाए, वो खत्म हो जाता है। और जैसे ही आपके माइंड से फियर निकल जाएगा कि टाइम मेरे पास बहुत है, अगर ये ऐसा सोच लोगे, फिर आपका माइंड अच्छे से काम करने लगता है। ये मैंने ऑब्जर्व किया है भैया, और जो मैंने ऑब्जर्व करता हूँ मैं वही बताता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ। जो मेरे साथ हुआ, जो मैं ऑब्जर्व करता हूँ उसे ही मैं बच्चों को बताता हूँ, उसे भी फॉलो करते हैं। और डेफिनेटली अगर आप ऐसे फॉलो करोगे तो you will guarantee crack the exam. ऐसे अगर आप करोगे सिक्सटी मिनट में आप ऑलमोस्ट क्वेश्चन कर लोगे, और आपकी ड्यूरेशन जो MTS की है वो है नब्बे मिनट की, तो तीस मिनट आपके पास फिर भी बचेंगे। और दुनिया भर के आराम से फिर चाहे मैथ आपका कितना भी कमज़ोर हो, आराम से आप मैथ को टाइम दे सकते हो। तो ऐसे आपको क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है आपके एग्जामिनेशन में भाई, ठीक है। ये तो हुई एग्जामिनेशन को क्वेश्चन कैसे आपको सोल्व करने हैं। दो तरह के एग्जाम एसएससी में होते हैं भाई, एक तो एसएससी के होते हैं जो बच्चे जो क्वालिफाई करते हैं एग्जाम, एक तो एसएससी में जो क्वालिफाई एग्जाम करते हैं, तो क्वालिफाई तो बहुत करते हैं, एसएससी मेरिट लगाएगा आपका सत्तर पर, जो सत्तर नंबर तक ले आएगा वो क्वालिफाई कर लेगा गारंटी। डजेंट मैटर आप कौन से, चाहे यूआर से हो चाहे ओबीसी से, किसी से भी हो, अगर आपके सत्तर मार्क्स आ रहे हैं आप क्वालिफाई कर लोगे डेफिनेटली एग्जाम। बट अगर आप चाहते हैं कि फाइनल आप सिलेक्शन लेके जाएं तो आप without normalisation, without normalisation, without normalisation आपका स्कोर अस्सी होना चाहिए भाई। अगर आप अस्सी तक पहुंच गए विदाउट नॉर्मलाइजेशन, मैं आपको श्योर कर देता हूँ you will guarantee get a job. आप डेफिनेटली एक जॉब लेके जाओगे यहाँ से, ठीक है। तो भैया अगर आप सिर्फ क्वालिफाई करने के लिए देख रहे हैं तो क्वालिफाई कर लोगे, बट देखिए अगर आप एक बार अच्छे से कर लोगे तो अस्सी आगे तुम्हारे दो तीन साल बच जाएंगे, अदरवाइज फिर आपको दोबारा मेहनत करनी है सब कुछ। सेकंड पेपर आपका टायर टू होता है, वो तुम्हारा सिर्फ उसके बारे में एक वीडियो बना दूंगा मैं अलग से, कैसे कैसे लेटर्स आते हैं, फॉर्मल इनफॉर्मल, सबके बारे में इन्फॉर्मेशन मैं दे दूंगा आपको, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप आपको लिख देना मुझसे कि भैया सेकंड पेपर के बारे में बताओ, तो मैं डेफिनेटली एक वीडियो उसके लिए भी बना दूंगा। तो आपको कैसे आपको सोल्व करना है, how to get maximum marks, तो भाई ये सब चीज़ें आपको करना होगा, इस टाइप से आपको क्वेश्चन करने हैं सोल्व, ठीक है। डेफिनेटली आप अच्छे से पेपर सोल्व करोगे और टाइम आपके पास बचेगा, ठीक है। ये अप्लाई रूल्स मैं अप्लाई करता हूँ तो आप अप्लाई करेंगे, डेफिनेटली आप भी करोगे, ठीक है। तो चलिए फिर अपनी वीडियो को विदा लेते हैं। मैं आपका दोस्त सुबोध भाटी आपसे विदा लेता हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और ठीक है वीडियो को शेयर करना, ठीक है। जल्दी अब इंग्लिश के आपको लेक्चर जो जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इंग्लिश में जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं उनकी छोटी छोटी वीडियो मैं अब डाला करूँगा भाई, ठीक है। और जैसे ही आप कहोगे तो आप कोर्स भी मैं आपके लिए लेकर आ जाऊँगा, विदाउट फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपके लिए मैं कोर्स प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आपको वीडियो पसंद आएगा, मैं आपका दोस्त सुबोध भाटी आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में किसी न किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखें अपना, खुश रहें, हैव अ गुड डे।